हाँ तो हम लोग ने अपना पहला चैप्टर जो था एटॉमिक स्ट्रक्चर वो ख़त्म हो चुका है। तो आज हम फिजिकल chemistry का एक चैप्टर stoichiometry स्टार्ट करने जा रहे हैं। ये फिजिकल chemistry का पहला चैप्टर था और ऐसे chemistry के सिलेबस में भी ये पहला चैप्टर है, बट ये थोड़ा ज़्यादा फार्मूला बेस्ड था और इसमें न्यूमेरिकल्स ज़्यादा थे। इस वजह से मैंने पहले थ्योरेटिकल पार्ट स्टार्ट किया जाकि ताकि आप लोग को समझने में थोड़ा हेल्प हो और ईजी, पहला चैप्टर थोड़ा ईजी लगे तब आगे भी पढ़ने में मोटिवेशन मिलता है। तो ये अब मैं थोड़ा न्यूमेरिकल पार्ट भी स्टार्ट कर देता हूँ ताकि न्यूमेरिकल का भी आदत पड़ते जाए आपको धीरे धीरे। तो ये चैप्टर प्योरली न्यूमेरिकल बेस्ड है और stoichiometry का मतलब ही होता है इसमें आपको सिर्फ रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के बारे में बात करना है, उसी को कैलकुलेट करना है कि सपोज़ अगर हम किसी भी रिएक्शन में इतना रिएक्टेंट डाले हैं तो प्रोडक्ट कितना बनेगा, अगर इतना प्रोडक्ट बन रहा है तो रिएक्टेंट कितना होगा, अगर प्रेशर चेंज कर रहे हैं या फिर कंसंट्रेशन चेंज कर रहे हैं तो फिर कितना रिएक्टेंट बनेगा, कंसंट्रेशन पे कैसे डिपेंड करता है रिएक्शन, ये सब हम लोग को इसमें पढ़ना होता है। और बेसिकली हम लोग इसमें कंसंट्रेशन निकालना भी जानेंगे कि कंसंट्रेशन कितने तरीके से निकाला जाएगा, कंसंट्रेशन कितने टाइप्स का होता है, जैसे मोलरिटी होता है, मोललिटी होता है, मास बाई वॉल्यूम होता है। जैसे होता है ना कि सपोज़ अगर हम कुछ बना रहे हैं घर पे तो होता है कि एक लीटर दूध में इतना चीनी डालना होता है, तो वो हो गया ना कि मास बाई वॉल्यूम इस टाइप का। तो इसमें बहुत तरह का कंसंट्रेशन टाइप का टर्म भी आएगा जो कि हमको आगे कैलकुलेट करना होगा। फिर हमको इसमें बेसिकली जो कैलकुलेट करना है वो हम लोग को रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट, कि किसी भी certain given amount of reactant के लिए कितना प्रोडक्ट बनेगा। अगर हम लोग कुछ बताया हुआ है कि इतना रिएक्टेंट है, सपोज 100 ग्राम ऑक्सीजन है, 50 ग्राम हाइड्रोजन है, ऐसा करके आपको कोई रिएक्शन दे दिया तो आपसे पूछा जाएगा कि वाटर कितना बन सकता है, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। तो इसमें हम लोग को वैसा ही बहुत सारा क्वेश्चन आएगा आगे जो हम लोग को कैलकुलेट या फिर सॉल्व करना पड़ेगा। तो सबसे पहले देखते हैं तो stoichiometry क्या होता है। तो it is the study of reactant and product in a chemical reaction. Chemical reaction में study of reactant and product है। रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के स्टडी को ही stoichiometry कहते हैं। इसमें हम लोग को अभी जैसा मैंने बताया कि सिर्फ रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के बारे में पढ़ना है। अब उसके लिए आपको बहुत सारा फंडामेंटल जानकारी चाहिए होगा जिससे कि आप क्वेश्चन सॉल्व कर लें, ठीक है ना। ऐसा तो है नहीं ना कि सिर्फ रिएक्टेंट प्रोडक्ट निकालना है तो सीधा आपको क्वेश्चन दे के पहले रिएक्टेंट प्रोडक्ट ही बताऊँ, उसके पहले कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं जो आपको समझने पड़ेंगे जिससे आपको क्वेश्चन सॉल्व करने में हेल्प हो। तो सबसे पहले क्या हो, हम लोग इसमें इसमें बहुत सारा टॉपिक जैसे एटॉमिक मास पढ़ना है, मोलिकुलर मास पढ़ना है, मोल कॉन्सेप्ट पढ़ना है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, mole concept, S T P N T P पढ़ना है, और भी कुछ टॉपिक्स है जैसे कि average atomic mass, average atomic mass भी हम लोग को इसी लेक्चर में आज हम लोग कंप्लीट करेंगे। तो ये सब छोटे छोटे टॉपिक्स है जो पहले आप थोड़ा दो तीन लेक्चर तक ये सब टॉपिक्स ही मैं कंप्लीट कर लूँगा, जिससे कि फिर जैसे मैं क्वेश्चन वाला पार्ट शुरू करूँ तो समझने में कोई प्रॉब्लम ना हो।
तो चलिए सबसे पहला टॉपिक है एटॉमिक मास। तो एटॉमिक मास क्या होता है? Mass of an atom is described in terms of atomic mass unit. तो चलिए एटॉमिक मास का सिंपल सा क्या मतलब हो गया कि किसी भी एटम का मास, एटॉमिक मास मतलब सीधा हो गया किसी भी एटम का मास हम लोग कैसे डिफाइन करते हैं। जैसे कि अगर हम लोग को अपना मास बताना होगा या फिर किसी ऑब्जेक्ट का मास बताना होता है तो हम लोग क्या करते हैं, उसका केजी में मास बताते हैं कि इसका मास दो केजी है, इसका मास तीन केजी है। तो हमारे पास एक यूनिट है ना कि केजी, लेकिन एटम बहुत ही छोटा पार्टिकल है, वो इतना छोटा है कि केजी ये सब उसके सामने निग्लिजिबल चीज़ हो जाएगा कि एक केजी में मिलियंस और ट्रिलियंस और कितना सारा एटम्स हो जाएगा, इसका अंदाज़ा तक नहीं है हम लोग को। तो यहाँ पे एक सर्टेन यूनिट होना चाहिए जिससे कि हम लोग एटॉमिक मास को डिफाइन कर सकें, जो कि उसके कंपेरेबल हो, है ना। जैसे कि अब हमको किसी माउंटेन का अगर सपोज बहुत बड़ा पत्थर है या फिर कोई बहुत ही बड़ा ऑब्जेक्ट है तो उसका हम लोग केजी में नहीं निकालते, उसका हम लोग टन या फिर मेगा टन में हम लोग उसका वेट बताते हैं। उसी तरह अगर कोई एटम है जिसका कि मास बहुत छोटा है तो उसका केजी में तो नहीं बता सकते ना, उसके लिए उसके कंपेरेबल कोई एटम कोई वेट होना चाहिए ना, जो कि एटम के लगभग में वेट हो। तो उसी के लिए हम लोग डिफाइन करते हैं एटॉमिक मास यूनिट, जो कि यहाँ एम यू से डिफाइन, मतलब इसका नाम दिया गया है, एटॉमिक मास यूनिट डिफाइन करते हैं। अब देखते हैं कि एटॉमिक मास यूनिट क्या होता है। एटॉमिक मास यूनिट को डिफाइन कैसे किया गया कि एटॉमिक मास यूनिट होता क्या है। तो एटॉमिक मास यूनिट का वजन कितना होता है, ये one by twelve into weight of C twelve atom. एक कार्बन का जो एटम है, कार्बन का ये एटम है, इसका सपोज वेट अगर एक्स के जी है या फिर एक्स ग्राम है तो इसका वन बाई ट्वेल्व वेट को एक एम यू कहा गया है। अब ये क्यों कहा गया है, नहीं कहा गया, इससे आपको कोई मतलब नहीं है। सिर्फ आपके लिए जानना क्या जरूरी है कि एटॉमिक मास यूनिट किसको कहते हैं। तो एटॉमिक मास यूनिट है one by twelve into weight of C twelve atom. Carbon twelve atom जो है, जिसका कि एटॉमिक मास ट्वेल्व है, जो कार्बन एटम का एटॉमिक मास ट्वेल्व है, उसके वजन का एक बाई बारह जो भार है उसी को हम लोग एटॉमिक मास यूनिट कहते हैं। जैसे इसका वजन अगर 12 ग्राम है, सपोज मान लेते हैं, एक आप, आपके कंसिडरेशन के लिए मान लेते हैं कि इसका सपोज अगर वजन 12 ग्राम है तो 12 इंटू एक बटा बारह यानी कि एक ग्राम को एक एटॉमिक मास यूनिट कहा गया है, ठीक है। तो इसको डिफाइन सिंपली किया गया कि कार्बन 12 एटम के वन बाई ट्वेल्व वेट को एटॉमिक मास यूनिट कहते हैं। It is also known as unified mass, इसको यू से भी सिंपली डिनोट किया जाता है, जैसे कि twelve U, thirteen U, hundred U, ऐसे करके यू से भी डिफाइन, यूनिफाइड मास भी इसको कहते हैं। तो इससे क्या बता सकते हैं कि कार्बन मास, कार्बन एटम का कितना मास होगा, ट्वेल्व एम यू. जैसे कि एक एम यू बराबर कितना है, एक एम यू बराबर one by twelve into mass of carbon atom. तो कार्बन एटम का कितना हो जाएगा, ट्वेल्व एम यू, ये इधर आ जाएगा, कार्बन का मास हो जाएगा ट्वेल्व एम यू. तो एक एम यू क्या है ये समझना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। एम यू बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये समझना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो atomic mass is X M U for different elements, ठीक है। इसको हम हर एलिमेंट के लिए बता सकते हैं कि सपोज लिथियम, बेरिलियम, किसी भी एलिमेंट के लिए हम लोग लिख सकते हैं एक्स एम यू. एक्स का वैल्यू कुछ भी हो सकता है, उसके रिस्पेक्ट में हम लोग कैलकुलेट करके लिखते हैं। हर एटम का अलग अलग एटमिक मास होता है, उसको हम लोग कैलकुलेट करके यहाँ पे लिखते हैं।
अब दूसरा टॉपिक क्या आ गया, मोल कॉन्सेप्ट। मोल कॉन्सेप्ट क्या है? सिंपली आपको इसमें मोल के बारे में बताया जाता है कि मोल क्या होता है। एक मोल का नाम अपने केमिस्ट्री में बहुत आपको सुनने को मिलेगा, पूरा फिजिकल केमिस्ट्री मोल पे बेस्ड है। तो मोल होता क्या है, सबसे पहला क्वेश्चन ये आता है, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं कि मोल क्या है, मोल कैलकुलेट कैसे होता है और मोल कितना होता है। तीन चीज़ हम लोग को जानना है कि मोल होता क्या है, मोल को कैलकुलेट कैसे करते हैं और मोल कितना होता है। तो सबसे पहले मोल क्या है, मोल एक नंबर है, ये कोई सब्सटेंस, कोई टर्म या कोई फॉर्मूला नहीं है, एक सिर्फ एक नंबर है। जैसे एक, दो, तीन, चार, पाँच, ऐसे करके जो ये सब नंबर है, ऐसे ही मोल भी एक नंबर है। और इसका वैल्यू क्या होता है वो हम लोग आगे नीचे पढ़ने में जा रहे हैं, लेकिन सिंपली अब ये समझिए कि मोल एक नंबर है। एक मोल कुछ भी हो सकता है, एक मोल बनाना भी हो सकता है, एक मोल शू भी हो सकता है, एक शू मतलब एक मोल जूता हो सकता है, एक मोल हमारे पास कपड़ा हो सकता है। मतलब मोल एक नंबर है। जैसे होता है ना एक दर्जन केला, एक दर्जन केला तो बारह केला, वैसे ही एक मोल में एक नंबर होता है जो भी हम नीचे पढ़ने जा रहे हैं, और वो एक मोल एक नंबर को कहते हैं। जैसे एक दर्जन है वैसे ही मोल है, सिंपल एकदम, कुछ भी इसमें कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। ये एटॉमिक लेवल पे इसलिए बहुत बड़ा नंबर है और हम लोग इसको एटम को डिनोट करने के लिए करते हैं कि सपोज इतना अगर 10 ग्राम 20 ग्राम हमारे पास एलिमेंट है तो उसमें कितना एटम होगा, तो उसको हम लोग मोल के टर्म में रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये क्या होता है, it is equal to number of M U masses in one gram of mass, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है कि चलिए एक एम यू का सपोज एक्स ग्राम मास है, अगर ऐसा हम लोग मान लेते हैं, तो एक मोल क्या हो जाता है, one mole is equal to X one gram by X gram, ठीक है। एक मोल में कितना एम यू है वही हो जाता है हमारा मोल। एक ग्राम में कितना एम यू वजन है, जैसे कि हम क्या कैसे बता सकते हैं कि एक टन में कितना केजी होता है, तो जितना केजी है एक टन कितना होता है, थाउजेंड के जी को एक एक टन कहता है, तो एक टन में थाउजेंड के जी है, तो इसमें कितना के जी है यानी कि थाउजेंड के जी। तो यही थाउजेंड ही सपोज अगर मोल हम लोग मानते हैं तो ये थाउजेंड ही मोल है। वैसा ही यहाँ पे दिया हुआ है कि एक ग्राम में, एक ग्राम मास में कितना एम यू है, तो एक एम यू के वेट से अगर एक ग्राम को डिवाइड कर देंगे तो हम लोग सिंपली निकाल सकते हैं कि कितना मोल का वैल्यू कितना होता है। तो वहीं यहाँ पे देखिए कैलकुलेट किया गया है, एक मोल का वैल्यू होता है one gram by one M U, तो one gram into one by twelve into weight of C twelve atom. अब इसका वेट लिख करके हम लोग सिंपली यहाँ पे डिवाइड किए हैं, ये कैलकुलेशन ही आप खुद से कर सकते हैं, कोई भी बहुत बड़ा कॉम्प्लिकेटेड चीज़ नहीं है। और वहाँ से हम लोग एन ए का वैल्यू, इसको एन ए से डिनोट किया जाता है, मोल को, mole is denoted by N A.
एवोगाड्रो नंबर भी इसको कहते हैं, इसीलिए एन से डिवाइड किया जाता है, एन से डिनोट किया जाता है। और इसका वैल्यू होता है six point zero two three into ten to the power twenty three, यही एक मोल है। अब आपसे कोई बोला कि चलिए मेरे को एक मोल कपड़ा ला के दो, तो इसका मतलब क्या है कि आपको उसको इतना सारा कपड़ा ला के देना पड़ेगा, six point zero two three into ten to the power twenty three कपड़ा उसको ला के देना पड़ेगा, तब वो एक मोल हुआ। तो एक मोल एक टर्म है, जैसे मैंने ऊपर बताया था कि नीचे आपको बताएँगे कि एक मोल क्या होता है। तो एक मोल बस एक नंबर है और वही नंबर है ये six point zero two three into ten to power twenty three. आपको एक मोल अगर कुछ भी लाने बोला तो इतना आप उसको ला के दे दीजिए, बात खत्म। इसको एवोगाड्रो नंबर भी कहते हैं, ठीक है, एवोगाड्रो नंबर इसी को कहते हैं, six point zero two three into ten to the power twenty three को, और इसी, इसीलिए इसको एन एस से भी डिनोट किया जाता है एवोगाड्रो नंबर के। अब एक और चीज़ बहुत जानने का ज़रूरत है कि सपोज़, चलिए सबसे पहले रिप्रेजेंटेशन ऑफ एलिमेंट हम लोग देख लेते हैं। रिप्रेजेंटेशन ऑफ एलिमेंट क्या होता है, एलिमेंट को हम लोग रिप्रेजेंट कैसे करते हैं? सिंपल सा, जैसे कि हमको एक एलिमेंट दे दिया एक्स, तो इसको रिप्रेजेंट कैसे करेंगे, कैसे उस एलिमेंट को रिप्रेजेंटेशन को देख के हम उसका एटॉमिक नंबर बता सकते हैं, मास नंबर बता सकते हैं। इतना इन्फॉर्मेशन होना चाहिए अगर हम लोग किसी भी एलिमेंट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो। तो ये रिप्रेजेंट कैसे किया जाता है, सपोज ये एक्स एलिमेंट है, एक्स जो है वो एलिमेंट है, तो यहाँ पे ए और यहाँ पे जेड डिनोट किया जाता है। ए क्या है, ए मास नंबर है और जेड क्या है, एटॉमिक नंबर है। कंफ्यूज मत होइएगा कि ए एटॉमिक नंबर है और जेड मास नंबर है। ए जो है वो मास नंबर है और जेड एटॉमिक नंबर है। अब इसका एक एग्जांपल लेके मैं आपको समझा, जैसे सपोज हमारे पास क्या है, हाइड्रोजन हीलियम लिथियम ले लेते हैं, लिथियम है तो लिथियम का एटॉमिक नंबर कितना है, थ्री, और मास नंबर कितना है, फाइव। ये आपको आगे पढ़ना है पीरियोडिक टेबल में, आप नहीं याद है तो याद कर लीजिए पीरियोडिक टेबल कम से कम बीस या तीस तक तो पक्का याद कर लीजिए, आपको बहुत ज़रूरत पड़ेगा। तो ये हो गया रिप्रेजेंटेशन, ये एक्स के जगह पे यहाँ पे लिथियम है, ये है उसका एटॉमिक नंबर और ये है उसका मास नंबर। तो यहाँ पे सिंपली कुछ रिप्रेजेंट रिप्रेजेंटेशन में कुछ नया सीखने का नहीं है, बस सिंपल है कि कोई भी एलिमेंट अगर दिया गया तो उसको रिप्रेजेंट कैसे करते हैं। तो इसमें से हमको क्या क्या पता, अगर कोई भी एलिमेंट हम लोग को रिप्रेजेंट करके दिया है तो वहाँ से हम लोग उसका एटॉमिक नंबर निकाल सकते हैं, उसका मास नंबर निकाल सकते हैं, और इसके इन दोनों को डिफरेंस निकाल के हम लोग उसका नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स भी निकाल सकते हैं। तो इसी तरह से एक अच्छा रिप्रेजेंटेशन जिसको कि ओवरऑल वर्ल्ड वाइड एक्सेप्ट किया गया है वो इस तरह से है। अब एटॉमिक नंबर क्या है, तो एटॉमिक नंबर होता है number of protons in nucleus, ठीक है, number of protons in nucleus, इसी को कहते हैं एटॉमिक नंबर, ठीक है। और ये क्या होता है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के बराबर भी हो सकता है, कब, जब एटम न्यूट्रल हो।
Number of electrons only when atom is neutral. अब ये क्या हो गया कि only when atom is neutral, ये क्यों हो गया भाई? क्योंकि इलेक्ट्रॉन हम लोग जो हमेशा जानते हैं कि न्यूट्रल होता है, तो ऐसा क्या हो गया कि जब न्यूट्रल रहेगा तभी वो मतलब इक्वल होगा। तो आप एक चीज़ सिंपल चीज़ समझिए, जैसे कि ये हाइड्रोजन एटम होता है या फिर कोई भी एटम ले लेते हैं, लिथियम ले लेते हैं, इसमें तीन इलेक्ट्रॉन रहता है, तीन प्रोटॉन रहता है, दो न्यूट्रॉन रहता है, ऐसा हम लोग जानते हैं। अब यहाँ से सपोज न्यूट्रल में तो तीन तीन इलेक्ट्रॉन है, तीन इलेक्ट्रॉन है, तीन प्रोटॉन है, लेकिन जैसे ही इस पर चार्ज आ गया, जैसे ए लिथियम प्लस आ गया, इसका मतलब क्या है कि इससे एक इलेक्ट्रॉन निकल चुका है। तो इलेक्ट्रॉन आते जाते रहता है, कभी एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आ भी सकता है, इलेक्ट्रॉन जा भी सकता है, इसलिए इलेक्ट्रॉन कभी भी कुछ फिक्स नहीं है, इसलिए उसको हम लोग एटॉमिक नंबर के तौर पे उसको नहीं कैलकुलेट करते हैं, क्योंकि वो ज़्यादा भी रहता है, कभी कम भी रहता है। लेकिन प्रोटॉन, न्यूक्लियस में जो प्रोटॉन है वो हमेशा फिक्स्ड है, वो कभी चेंज नहीं हो सकता है। प्रोटॉन जो ये न्यूक्लियस में जो प्रोटॉन है ये हमेशा फिक्स्ड रहता है, ये कभी चेंज नहीं हो सकता, तो इसीलिए हम लोग प्रोटॉन को लेते हैं। और जब न्यूट्रल है एटम, न्यूट्रल मतलब क्या है कि ना एक भी इलेक्ट्रॉन बाहर गया है ना ही बाहर से अंदर आया है, तो मतलब कि अब तो इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन दोनों सेम होगा। तो वहाँ पे हम लोग नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को या नंबर ऑफ प्रोटॉन्स किसी को भी एटॉमिक नंबर कैलकुलेट कंसिडर कर सकते हैं। तो ये हमारा एटॉमिक नंबर है कि प्रोटॉन जितना भी है न्यूक्लियस में उसको हम लोग एटॉमिक नंबर कहते हैं। अब क्या है मास नंबर, क्या होता है? मास नंबर होता है sum of number of protons and neutrons, sum of number of protons and neutrons, ठीक है। ये कुछ नहीं कि न्यूक्लियस में, या फिर इसको न्यूक्लियॉन्स भी कह सकते हैं, स्लैश न्यूक्लियॉन्स। क्या होता है कि एक आ, क्या न्यूक्लियस में कितना प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है, सॉरी न्यूट्रॉन, न्यूट्रल नहीं न्यूट्रॉन है, तो एक न्यूक्लियस में कितना नंबर ऑफ प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स है उन दोनों को ऐड करके जो आता है उसको हम लोग मास नंबर कहते हैं। जैसे कि किसी भी न्यूक्लियस में सपोज थ्री प्रोटॉन और टू न्यूट्रॉन है तो इसका मास नंबर कितना हो गया फाइव। अगर सेवन न्यूट्रॉन है सेवन प्रोटॉन है तो इसका मास नंबर कितना हो गया फोर्टीन। तो ये हो जाता है मास नंबर, ठीक है। इसको ए से डिनोट करते हैं और इसको जेड से डिनोट करते हैं, अभी हम लोग ऊपर पढ़े हैं, ठीक है। A is equal to mass number और Z is equal to atomic number. तो एटॉमिक नंबर को जेड से और मास नंबर को ए से डिनोट करते हैं। तो ये क्या होता है, number of protons plus neutrons को ही हम लोग मास नंबर कहते हैं। अब चलिए अगला टॉपिक पे चलते हैं, calculation of average atomic mass, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मतलब एक समझने के लिए बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, ठीक है। तो देखिए हम लोग आप जब पीरियोडिक टेबल देखिएगा तो उसमें मास कभी भी बहुत कम का ही है जो कि होल नंबर में है हमेशा। सपोज थर्टी थ्री है तो अगर उसका हम लोग मास नंबर थर्टी थ्री समझ लेते हैं तो उसका जनरली थर्टी थ्री पॉइंट फाइव या थर्टी सिक्स पॉइंट टू ऐसे करके रहता है, मतलब डेसिमल में रहता है। लेकिन अभी आपने क्या पढ़ा था कि मास नंबर क्या होता है, number of protons plus neutrons.
न्यूट्रॉन्स प्लस प्रोटॉन होता है। तो ये तो हमेशा होल नंबर होना चाहिए था ना, ऐसा तो कभी होता नहीं कि वन डेढ़ न्यूट्रॉन है या फिर अढ़ाई न्यूट्रॉन है, अढ़ाई प्रोटॉन है, ये तो हमेशा होल नंबर में होता है, एक प्रोटॉन, दो प्रोटॉन, तीन प्रोटॉन। तो ये डेसिमल कहाँ से आता है? ये बहुत बड़ा ये आपके दिमाग में क्वेश्चन आना चाहिए कि डेसिमल कैसे आ सकता है। या तो ये थर्टी सिक्स हो या थर्टी फाइव हो या थर्टी फोर हो, होल नंबर होना चाहिए ना, क्योंकि नंबर ऑफ प्रोटॉन और न्यूट्रॉन तो कभी डेसिमल में नहीं हो सकता या फिर फ्रैक्शन में नहीं हो सकता ना कि साढ़े चार प्रोटॉन है या फिर साढ़े सात न्यूट्रॉन है, सात पॉइंट दो न्यूट्रॉन है, ये तो हमेशा होल नंबर में ही रहता है। तो एक्चुअली यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट आता है आइसोटोप का। आइसोटोप क्या होता है, मैं आगे, आइसोटोप कुछ नहीं है, आइसोटोप अगर आपको जानना है तो सिंपल समझ लीजिए कि आइसोटोप उसको कहते हैं जिसमें सेम एटॉमिक नंबर रहता है। सेम एटॉमिक नंबर मतलब कि same Z but different mass number. Isotope क्या होता है? Same atomic number but different mass number, मतलब कि उसमें मास नंबर अलग होता है और एटॉमिक नंबर सेम होता है। इसी को हम लोग आइसोटोप कहते हैं। तो अब हम लोग पहले देखते हैं कि कैलकुलेट कैसे होता है। ये जो पॉइंट में डेसिमल में आता है कि 33.6 या 10.5, ये जो एटॉमिक मास आता है, ये कैलकुलेट कैसे होता है। तो आइसोटोप क्या है, जैसे देखिए आपको एक सिंपल समझाने के लिए मैं बता रहा हूँ कि कोई भी ऑब्जेक्ट है उसका एक जगह पे मास सपोज 10 ग्राम है और दूसरे जगह से उसको लिए तो उसका ग्राम 12 ग्राम है, मतलब दूसरे जगह से उसका वजन 12 ग्राम है, एक जगह से 10 ग्राम है। उसका मतलब नेचर सेम है लेकिन उसका मास दोनों का अलग अलग है। तो आप इसको नहीं कंसिडर कर सकते हैं और इसको भी कंसिडर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि अगर इसको कंसिडर कीजिएगा तो इसके साथ नाइंसाफ़ी हो जाएगा ना, और अगर इसको कंसिडर कीजिएगा तो इसके साथ नाइंसाफ़ी हो जाएगा। तो केमिस्ट्री में तो पूरा लाइफ टाइम के लिए कोई रूल बनता है ना, तो आप कभी भी दो तीन दिन के लिए तो है नहीं कि अभी इसको लेके काम चला लेते हैं, इसको लेके अभी बाद में देखा जाएगा। तो रूल जब बनता है तो किसी के साथ गलत भी नहीं होना चाहिए, दोनों को बराबर हक मिलना चाहिए कि इसको भी उतना ही मिलना चाहिए जितना किसको मिला है। तो इसके लिए क्या फॉर्मूला बना था, एक मतलब लॉ दिया गया था कि इसको कैलकुलेट कैसे कर सकते हैं। तो कैलकुलेट करने का सिंपल था कि जितना परसेंटेज है, जो सपोज इसका दस परसेंट है, इसका नाइन्टी परसेंट है, तो उसको परसेंटेज के हिसाब से उसका वेटेज भी दिया जाता है। जैसे कि उसको जितना परसेंट उसका रियलिटी में, सपोज अगर हम लोग हंड्रेड ग्राम सैंपल ले लिए तो उसमें बारह ग्राम वाला अगर सपोज नब्बे ग्राम है और दस ग्राम वाला दस ग्राम है, अगर ऐसा है तो इसका परसेंटेज कितना हो गया, नब्बे परसेंट है, इसका दस परसेंट है। तो उसको वजन के हिसाब से जो जितना ज़्यादा संख्या में है, जो जितना ज़्यादा अबंडेंट है, उसको उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया गया था। ठीक है, तो इसका सिंपल फॉर्मूला क्या है, सपोज एक जेड एलिमेंट है, ठीक है ना, और इसका क्या है कि Z1 और Z2, sorry हम लोग मास नंबर ले रहे हैं ना, ए वन ए टू दो मास नंबर है इसका, ए वन और ए टू, ये सेवेंटी परसेंट है, या फिर नंबर क्यों ले, सिंपली अभी ऐसे ही लेते हैं ना, ये सपोज एक्स परसेंट है और ये हंड्रेड माइनस एक्स परसेंट है।
ठीक है ना। ये अब समझिए क्या है, एक एलिमेंट है जो कि जिसका एटॉमिक नंबर जेड है और उसका दो आइसोटोप है, मास एक उसका मास नंबर ए वन है और एक का मास नंबर ए टू है। और एबंडेंट कितना है, मतलब कि कोई भी सैंपल लिए तो उसमें ए, ए वन जो है वो एक्स परसेंट रहता है और ए टू जो है वो हंड्रेड माइनस एक्स परसेंट रहता है। जैसे कि एक्स अगर दस है तो सपोज ए वन का जो मास है, जैसे कि अगर इसका एटॉमिक नंबर दस है और मास नंबर एक इसका बीस है और एक बाईस है, ऐसे करके दो मास नंबर है। ऐसा होता है, आइसोटोप पाया जाता है नेचर में, ये कोई बहुत ही अजीब चीज़ नहीं है। मैं आइसोटोप आपको अच्छे से कुछ देर बाद समझाने वाला हूँ कि आइसोटोप होता क्या है, इसको कैसे, मतलब कितने टाइप के होते हैं, तो ये सब समझने का चीज़ है। ये कोई बहुत ही अजीब चीज़ नहीं है कि आइसोटोप कहाँ से आ गया। होता है ऐसा रियलिटी में, नेचर में ऐसा पाया जाता है कि किसी भी एक एलिमेंट का दो मास हो, ठीक है ना, मास उसका दो होता है, तो वही आइसोटोप कहलाता है। आइसोटोप को मैं अच्छे से समझाऊंगा आगे चल के। तो दो अगर मास नंबर है तो किसी के साथ नाइंसाफ़ी नहीं होना चाहिए, तो दोनों को लेना पड़ेगा। तो एक का परसेंटेज है एक्स परसेंट और एक का परसेंटेज कितना होगा, फिर दूसरे का कितना होगा, हंड्रेड माइनस एक्स परसेंट। समझ रहे हैं ना, अगर एक का एक्स परसेंट है तो दूसरे का ऑटोमेटिकली के लिए hundred, hundred minus x percent होगा ना। तो अब इसका हम लोग एवरेज एटॉमिक मास निकालने के लिए, जो कि जिसको हम लोग एवरेज एटॉमिक मास कहते हैं, एवरेज एटॉमिक मास, ये कैसे कैलकुलेट होता है, ये होता है A one into X plus A two into hundred minus X divided by hundred. ये हो गया मास ए रिजल्टेंट या ए नेट इसको कह सकते हैं, ठीक है। ये हो गया ए नेट। इसको समझिए आपकी ये क्या है। तो यहाँ पे कुछ नहीं है, ए जिसका जितना परसेंटेज है उसको उतना वजन दे दिया गया, ए वन इंटू एक्स, और ए टू का परसेंटेज जितना उसको उतना वजन दे दिया गया और डिवाइड बाई हंड्रेड कर दिया गया नेट परसेंटेज, मतलब वेट निकालने के लिए, ठीक है ना। तो ये एक सिंपल सा फॉर्मूला है जो कि एटॉमिक नंबर निकालने के लिए, मतलब एटॉमिक वेट निकालने के लिए, एवरेज एटॉमिक वेट निकालने के लिए हम लोग को बताया जाता है। और ये कुछ है नहीं बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड, इसको मैं अच्छे से लिख देता हूँ, आप लोग नोट कर लीजिए इसको। एवरेज एटॉमिक वेट कितना होता है, ये हो जाएगा A one into X plus A two into कितना उसका है, ए टू का कितना परसेंट है, हंड्रेड माइनस एक्स, और डिवाइड बाई कुछ नहीं, डिवाइड बाई सिर्फ हंड्रेड कर दीजिए उसको।
ठीक है, ये हो गया हमारा यहाँ पे सिंपल सा एक फॉर्मूला। अब चलिए इसका कुछ एक दो क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं जिससे कि हम लोग को अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए, कि कुछ ज़्यादा कन्फ्यूज़न ना रहे। यहाँ पे इधर तो कुछ न्यूमेरिकल टाइप का था नहीं, और है भी तो चलिए मैं आपको करवा देता हूँ कि अगर इलेक्ट्रॉन ये सब ए मोल से लेकर के कोई कॉन्सेप्ट मतलब न्यूमेरिकल है तो वो भी मैं करवा देता हूँ। तो इसको नोट करना है तो आप नोट एक बार कर सकते हैं, ये फॉर्मूला बहुत ही इंपॉर्टेंट है परसेंटेज निकालने के लिए, आपको यही एक फॉर्मूला ही और कोई अलग टाइप का फॉर्मूला भी नहीं है। तो चलिए एक क्वेश्चन लेते हैं। एक क्लोरीन नाम का आपने नाम सुना होगा, क्लोरीन हैज़ टू आइसोटोप, इसका दो आइसोटोप होता है। ठीक है, एक का मास कितना होता है थर्टी फाइव और थर्टी सेवन, इसका दो होता है। अब अबंडेंस कितना है, अबंडेंस मतलब कितना परसेंट पाया जाता है नेचर में, अबंडेंस है एक का twenty seventy five percent, thirty five वाले का and twenty five percent respectively. तो क्या है, find average atomic mass, find average atomic mass. बस सिंपल सा है, आपको अभी मैंने जस्ट यहाँ पे फॉर्मूला बताया है कि फॉर्मूला इसका क्या है। सिंपली कुछ नहीं करना है, यहाँ पे सब सबसे पहले लिखते हैं कि ए वन का वैल्यू क्या है, ए वन का वैल्यू क्या है, A one is equal to thirty five, A two is equal to thirty seven. अब एक्स कितना है, देखिए यहाँ पे सेवेंटी फाइव है एक्स, और वाई कितना है, सॉरी हंड्रेड माइनस एक्स कितना होगा, सिंपल बात है ना, हंड्रेड माइनस एक्स होगा ट्वेंटी फाइव। चलिए अब फॉर्मूला सिंपली पुट कर देते हैं। ए एवरेज कितना होगा, thirty five into seventy five, sorry sorry thirty five into seventy five plus thirty seven into hundred minus seventy five divide by hundred is equal to thirty five into seventy five plus thirty seven into twenty five by hundred. ठीक है, ये कितना हो गया, सिंपल आप इसको three five five zero by hundred हो गया। अब इसको देखिए थर्टी फाइव पॉइंट फाइव, तो एवरेज एटॉमिक मास कितना आया, एवरेज एटॉमिक मास आ गया थर्टी फाइव पॉइंट फाइव। ना ये थर्टी फाइव आया और ना ही थर्टी सेवन आया, ये इन दोनों का परसेंटेज निकाल के जिसका जितना परसेंट है उसको उतना वेटेज दिया गया और उस हिसाब से एवरेज एटॉमिक मास निकल गया जो कि थर्टी फाइव पॉइंट फाइव आया। ठीक है, इस तरह से आप सिंपल सिंपल कैलकुलेशन करके आप कोई भी एटॉमिक, कोई भी एटम, कोई भी एलिमेंट का उसका वेटेज के अनुसार उसका मास, एटॉमिक मास निकाल सकते हैं। ठीक है ना।
तो ये ऐसा एक ऐसा टाइप का आपको बहुत सारा क्वेश्चन मिलेगा जिसको कि आप कर सकते हैं। कुछ भी आपको दे सकता है, किसी का भी दो आइसोटोप का मास दे सकता है और आपको सिंपल है कि उसका ये फॉर्मूला यूज़ करके आप उसका एवरेज एटॉमिक मास निकाल लेते हैं। अब चलिए मोल कॉन्सेप्ट से कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं, ठीक है। तो चलिए एक क्वेश्चन यहाँ पे है, calculate number of electrons, number of electrons in nine gram Al three plus, ठीक है। एल थ्री प्लस है मतलब कि इसमें तीन इलेक्ट्रॉन इसका निकल चुका है, ठीक है ना। चलिए देखते हैं। सबसे पहले क्या एटॉमिक मास कितना है, एटॉमिक मास कितना होता है जेड का, एल का सॉल्यूशन चलिए सबसे पहले देख लेते हैं। Z is equal to twenty seven, atomic mass इसका इतना होता है, Z is equal to thirteen, ठीक है। तो चलिए देखते हैं नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितना है इसमें, न्यूट्रल में कितना होगा, number of electrons in neutral state कितना होता है एक एटम में, जितना एटॉमिक नंबर है, एटॉमिक नंबर इसका तेरह है तो इसका इतना ही होगा, है कि नहीं, सिंपल सा बात है, कुछ इसमें बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड चीज़ तो है नहीं। न्यूट्रल स्टेट में उसका जो एटॉमिक नंबर है उतना ही उसमें इलेक्ट्रॉन होता है, इज इक्वल टू कितना हो गया थर्टीन, ठीक है। Number of electrons in neutral state thirteen. अब चलिए निकल गया, three electrons removed, plus three का मतलब क्या होता है, थ्री इलेक्ट्रॉन्स को निकाल दिया गया, थ्री इलेक्ट्रॉन्स रिमूव्ड तो कितना हो गया, thirteen minus three equal to ten electrons है। अब उसमें एल थ्री प्लस जब है तो इसमें एक एटम में कितना होता है, एक एटम में टेन इलेक्ट्रॉन्स है। यहाँ पे कोई भी वैलेंसी या कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं पूछा जा रहा है, सिंपली पूछा जा रहा है कि पूरे एटम में कितना इलेक्ट्रॉन्स है। तो एक एटम में कितना है, टेन इलेक्ट्रॉन्स है। यहाँ पे कितना में पूछ रहा है, नाइन ग्राम, सबसे इंपॉर्टेंट यही है नाइन ग्राम, ठीक है ना। तो चलिए एक यहाँ पे आपको सिंपल सा कॉन्सेप्ट बता देते हैं कि इसका वजन है ट्वेंटी सेवन, यानी कि एटॉमिक मास कितना है, atomic mass is equal to twenty seven A M U, ठीक है ना। एक एटम का वजन है ट्वेंटी सेवन एम यू। अब एक चीज़ आप याद रखिएगा, अगर हम इसी को ग्राम में लिख देते तो ट्वेंटी सेवन ग्राम ये कितने का वजन हो गया, एक मोल एल थ्री का, मतलब एक मोल एल्युमिनियम का वजन हो गया ट्वेंटी सेवन ग्राम। एक एटम का वजन है ट्वेंटी सेवन एम यू, लेकिन एक मोल का वजन है ट्वेंटी सेवन ग्राम। ग्राम में आपको कोई भी वेट दिया, जैसे कि ऑक्सीजन का ले लेते हैं, ऑक्सीजन का क्या है थर्टी टू अगर है ओ टू का, O2 का वेट है thirty two A M U, एक एटम का मतलब एक मॉलिक्यूल का। लेकिन अगर एक मोल मॉलिक्यूल का बात करेगा तो कुछ करना नहीं है, एक मोल मॉलिक्यूल का वजन कितना हो जाएगा, 32 ग्राम। सिंपली यहाँ पे ग्राम लिख दीजिए, सिंपल वो एक मोल में कन्वर्ट हो जाएगा। अगर एक एटम का वेट, अगर एक एटम का वेट सपोज 10 एम यू है, उसको 10 ग्राम लिखिएगा। 10 ग्राम का मतलब है कि वो एक मोल का वजन है, एक मोल एटम का वजन है। तो यहाँ पे एक मोल का वजन 27 ग्राम, ठीक है। हमारे पास कितना ग्राम दिया हुआ है, हमारे पास दिया है 9 ग्राम। तो one mole is equal to 27 gram. तो 9 ग्राम में कितना होगा, 9 ग्राम में one by twenty seven into nine, ठीक है, is equal to one by three mole, ठीक है ना। तो 9 ग्राम में कितना होगा, 9 ग्राम एल थ्री प्लस में, क्योंकि देखिए यहाँ पे वजन में इलेक्ट्रॉन की वजह से कोई कमी नहीं आता है, क्योंकि आपको ही पता है इलेक्ट्रॉन बहुत हल्का है, 1800 गुना लगभग हल्का होता है प्रोटॉन से। तो एक या दो या तीन इलेक्ट्रॉन निकलने से कोई खास फर्क नहीं पड़ता है। अगर आपके पास 2000 केजी का कोई ऑब्जेक्ट है, उससे अगर 2 केजी 3 केजी कम हो गया तो वो कोई खास अंतर या फ़र्क नहीं डालता, तो इसलिए हम लोग इलेक्ट्रॉन का वेट को हमेशा नेग्लेक्ट करके चलते हैं। यहाँ पे वन बाई थ्री मोल आ गया हमारे पास। हमको कितना का, हम लोग को कितना एलिमेंट एटम का चाहिए, one by three mole atom में कितना इलेक्ट्रॉन है। हमको पता है कि वन एटम, एक एटम में हम लोग क्या निकाले थे, 10 इलेक्ट्रॉन है। यहाँ पे देख लीजिए, एक एटम में कितना इलेक्ट्रॉन है, 10 इलेक्ट्रॉन है। One atom has ten electrons. तो यहाँ पे हम लोग को इतना मोल, इतना मोल का मतलब क्या हुआ, one by three into six, six ही ले लेते हैं, six point zero two three लेने से कोई फ़ायदा नहीं, सिक्स ही ले लेते हैं। इतना एटम्स में कितना होगा, एक एटम में अगर 10 इलेक्ट्रॉन है तो इतना एटम में सिंपली मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो इतना एटम में कितना होगा, one by three into six into ten to the power twenty three into ten. एक एटम में 10 इलेक्ट्रॉन है तो 10 एटम में कितना होगा, 100, 20 एटम में कितना होगा, 200, 30 एटम में कितना होगा, 300, 20 एटम में होगा 200, 30 एटम में होगा 300। तो वैसे ही 10 सिंपली गुना कर देंगे तो इतना एटम में कितना होगा, उसको 10 से गुना कर दिए, कितना इलेक्ट्रॉन्स हो जाएगा, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितना होगा, number of electrons is equal to two into ten to the power twenty four electrons. तो यही हमारा आंसर हुआ कि अगर हम लोग को मोल में कन्वर्ट करना है, मास को, ग्राम को कैसे मोल में कन्वर्ट करते हैं, तो मैंने आपको सिंपली बताया कि अगर किसी भी मोलर मास को सिंपली अगर हम लोग लिख दिए ग्राम में तो वो एक मोल का वजन हो जाता है। अगर किसी के भी एक एटम के मास को हम लोग ग्राम में लिख देते हैं, ए एम यू के, ए एम यू से सीधा ग्राम में लिखते हैं तो वो सिंपल उस एटम के एक मोल का वजन हो जाता है। जैसे कि अगर एक एटम का वजन है 200 या 20 ए एम यू. तो अगर हम पूछ रहे हैं कि 20 ग्राम में कितना एटम होगा, तो सिंपली ग्राम में जैसे ही दिखा आपको सिंपली वहाँ पे एक मोल लिख देना है। मतलब जैसे ही उसका एटॉमिक मास आपको ग्राम में दिखा, एटॉमिक मास एम यू के बजाय ग्राम में दिखा, तो उसका मतलब ये है कि उसमें एक मोल इलेक्ट्रॉन का बात हो रहा है, एक मोल उस एटम का बात हो रहा है। ठीक है, तो ये लेक्चर आज हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। इसमें हम लोगों ने तीन चार चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पढ़ लिया कि एटॉमिक मास क्या होता है, मोल कॉन्सेप्ट क्या है, एस और एवरेज एटॉमिक मास कैसे कैलकुलेट किया जाता है। अब अगले लेक्चर में हम लोग कुछ N T P S T P भी कैलकुलेट कर लेंगे कि एन टी पी क्या होता है, एस टी पी क्या होता है, जो कि गैस का प्रेशर को डिनोट करने का एक नोटेशन है, वही एन टी पी और एस टी पी कहलाता है। तो अगले लेक्चर हम लोग वो पढ़ेंगे कि N T P S T P क्या होता है। तो ये लेक्चर आज यहीं पे ख़त्म करते हैं, और कुछ भी डाउट है तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन आप में आप पूछ सकते हैं, आपको जैसे हम लोग को टाइम मिलेगा तुरंत आपका डाउट क्लियर किया जाएगा। तो मिलते हैं आपसे अगले।